आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Question is given, what is the simplified value of 4 to the power m plus 1 by 4 into root 2 into 2 to the power m upon 2 into root 2 to the power minus m to the whole power 1 by m. हमको इसको सिंप्लीफाई करना है। सबसे पहले जो गिवन इक्वेशन है उसको 4 की पावर हमें गिवन है m plus one by four, ठीक है, इंटू क्वेश्चन में है अंडर रूट टू और टू की पावर m अपॉन टू और रूट में टू की power minus m to the whole power हमसे कह रहा है वन बाय एम। इसको सिंप्लीफाई करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम फोर को टू टू की पावर टू लिख सकते हैं, means two to the power two. अब इसकी भी पावर हो जाएगा m plus one by four, ठीक है। इसके बाद जो टू है और टू की पावर m है, रूट को जब हम हटाते हैं तो हमें पता है वन बाई टू आ जाती है पावर, ये पावर आ गई वन बाई टू। सिमिलरली जो डिनोमिनेटर पार्ट है इसको क्या लिख सकते हैं, टू इंटू टू की पावर माइनस एम की पावर वन बाई टू। अब इसके बाद होल पावर जो हमें गिवन है वो गिवन है वन बाय एम। अभी हम रूट के अंदर ये ब्रैकेट के अंदर का ही पार्ट सॉल्व कर रहे हैं सिर्फ। अब इसको क्या लिख सकते हैं, इस टू का मल्टीप्लाई हो जाएगा तो two m plus one by four means two by four, तो क्या बचेगा वन बाई टू, ठीक है। इसको स्प्लिट कर लेते हैं तो टू की power one by two into two की power m by two upon नीचे टू है एक, दूसरा बन गया टू की power minus m by two और इसकी होल पावर तो वन बाई एम है ही, वन बाई एम, ठीक है। अब फर्दर इसको और क्या लिख सकते हैं हम, देखिए सारे बेसिस सेम है तो पावर बहुत ही सिंपली ऐड हो जाएगी। सो वी कैन राइट टू की power two m plus one by two plus ये वाली पावर भी वन बाई टू और प्लस एम बाई टू, और डिनोमिनेटर पार्ट में हम जाएंगे तो टू की पावर वन, कुछ नहीं का मतलब वन प्लस माइनस तो माइनस एम बाई टू और इसकी होल पावर है one by two. According to exponent rule अगर बेसिस सेम है तो पावर ऐड हो जाती है। कहने का मतलब है x की पावर m इंटू एक्स की पावर n, तो क्या लिख सकते हैं, x की पावर m प्लस एन। हमने इस आइडेंटिटी को यूज किया है इस क्वेश्चन को अभी सॉल्व करने में। फर्दर सॉल्व कर लेते हैं इसको। अब क्या आ जाएगा हमारा नेक्स्ट टर्म, अब हमें एलसीएम लेके ऐड करना है तो टू की पावर एलसीएम ले लेते हैं, सारा एलसीएम टू आ गया तो इट मीन्स ये कितना हो जाएगा, फोर एम।
ठीक है? Plus one, half plus half तो वैसे भी वन होता है तो one by two, one by two, four m plus one plus हो जाएगा एम अपॉन टू। अब अपॉन टू की पावर इसको भी ले लेते हैं तो two minus m upon two. अब क्या हुआ, हमारे ये मिल गया। अब दूसरा रूल हम इसमें अप्लाई करेंगे एक्सपोनेंट का कि x की पावर m अपॉन x की पावर n, जब बेसिस सेम होते हैं लेकिन डिवाइड का सीन होता है तो पावर्स आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाती हैं। अब इस आइडेंटिटी का यूज करके सॉल्व करते हैं तो ये क्या बन जाएगा, टू की power four m plus one plus m by two, ये ऊपर जाएगा तो minus two minus m by two, ठीक है, और होल पावर तो वन बाय एम है ही अभी ना। फर्दर हम इसको क्या लिख सकते हैं, टू की पावर बेस सेम ही है two, four m plus one plus m minus two और minus minus plus m upon two की whole power one by m. तो क्या आया, इसको सॉल्व करके सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व करने पे हमारा आया, बचेगा यहाँ पे टू की power two m plus m सब कट गया और one by m. Now it means क्या आया, टू की पावर थ्री एम की whole power one by m, m से एम कैंसिल आउट तो आ गया टू की power three which is eight. So हम कह सकते हैं कि इस जो एक्सपोनेंट हमें गिवन था उसको सॉल्व करने पे आंसर आया एट। एक और आइडेंटिटी यहाँ पे हमने यूज करी विच इज एक्स की पावर एम की होल पावर एन, तो ऐसे में पावर्स का मल्टीप्लाई हो जाता है, इसी वजह से यहाँ पर एम से एम कैंसिल आउट हुआ है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया एट। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।